सब ही बिरोजगार लोगों को नमस्कार कोई परहाई लिखाई पर बात होगी नहीं क्योंकि परहाई लिखाई करने से कोई फैदा है नहीं परहाई लिखाई कराके ही क्या करेंगे जब आपको रोजी रोटी हो ही नहीं सकता आपके परहाई लिखाई से समस्या इस बात की है हमारे देश में कि मोदी जी केवल अपने मन की बात करते हैं कभी इस जनता के भी मन की बात सुन लिया किजिए बहुत बार मन की बात हम लोग सुन चुके हैं परेसान हो गए है भाईया बिरोजगारी इतनी बड़ी हो गई है इतनी बड़ी हो गई, इतनी ज़्यादा बिरोजगारी हो गई है कि ज़रा सोच के देखिए कि एक पढ़ा लिखा वेक्ती जो गुरूप D के लिए जो कि B.A.C. कर चुका है B.A. कर चुका है, M.A. कर चुका है PhD कर चुका है गुरूप D के लिए फॉर्म भरता है और हाई करोर विद्यार्थी फॉर्म भरता है सोचने वाली बात है मोदी जी और हाई करोर जनसंख्या युवाओं का कम नहीं होता है और हाई करोर है तो उसके माबाप भी जोर लिजे भाई बान जोर लिजे और वो यूबा है तो उसके पडिवार का निगाटिका हुआ है उससे एक आस जुरा हुआ है उस पडिवार का प्लीज आपसे हाथ जुर कर बिनती है हमारी अब कहिएगा कि आप पगला काहे गया है लोग कहेंगे कुछ नेता लोग देखो हमरा कोई पाटी या पॉलेटिक से कोई मतलब नहीं है जैसा बीजेपी वही साही कॉंग्रेस वही साही आरजेडी वही साही जदियू सबका हाल वही है अगर कॉंग्रेस का हाल बेकार नहीं होता तो बीजेपी नहीं आता और आरजेडी का बुरा हाल नहीं होता तो जदियू नहीं आता सबका यही समस्या है म मुझे किसी पाटी से मतलब नहीं लेकिन मुझे अपने आधर निये प्रधान मंतरी नरेंदर मोदीजी से मतलब है ये छात्र ने आपको बनाया है और केवल आपको अपने मन की बात करने के लिए प्रधान मंतरी नहीं बनाया था कहेंगे कि तुमारा क्या जाता है तो आपको पता है जब आप देश के खादिर अगर कोई भी चीज युवाओं से आप कहते हैं कि भाई योगदान करो अभी कुरोना वाइरस के समय सब लोग ने आपका योगदान किया मैंने भी किया एक लाक रुपे डोनेट किया था मेरा अधिकार बनता है कि मैं आपसे सवाल पूछूं मिडिया वाले आपसे नहीं पूछेंगे क्योंकि मिडिया वाले आपके हिसाब से चलते हैं मिडिया वाले वही चीज दिखाते हैं जो लोगों को देखने में मजा आता है लेकिन बेरोजगारी बेरोजगारी पर कोई बात नहीं करेगा भीव नहीं होंगे इसलिए बेरुजगारी पर बात नहीं होगा उसको चर्चा केवल चाहिए कि रिया चक्रवरती किसके साथ हाज घूम रही है कल कहां सोई थी परसु कहां सोएगी रिया चक्रवरती के बारे में ही केवल चर्चा होगा लोगों को मजाता है उस आपको आज बहुत सारी बाते बताने वाला हूं, करने वाला हूं, जो भी लोग हैं जिनको परसानी हो, जहमा चाहते हैं, आप परसानी हो यह तका कर लिजेगा हमको, इतना ही कर दीजेगा, कभी गोली मार देगा, कोई तो याद रखेगा, इति हांस जब लिखा जागा, तो रेलवे का फार्म भरता है, जिसमें 5 500 रुपय सरकार लेती है, इस तरह से टोटल 12.5 अरब होता है रुपया यानि कि 12 अरब 50 करोर बात समझ में आ रहा है, हमें समझ में आ रहा है, चुकि मैठ का मैं टीचर हूँ तो मुझे समझ में आता है, हमारा गाव में 5 रुपय बयाज चलता है वो दीजी पाँच रूपे साइंकरा महिना का ब्याद चलता है तीन रूपे माल लेते हैं कि मोटा रकम है तो तीन रूपे अब तीन रूपे से हमने निकाला तीन परसेंट से महिना का चुकि महिना में ब्याद चलता है गाओ में तो इस तरह से बारा महिना में बारत ये 36% हुआ, दो साल में 72% हुआ, और ये सारह 12 अरव का, सारह 12 अरव का जो ब्याज हुआ, वो 9 अरव हुआ, दो साल आप लटका दिये, रेलवे वाला फ़रम भरवा के लेका सब को 5500 रुपया लेके, अब आप कहिएगा कि एक्जाम के बाद हम 50 लोटा देते हैं, लेकिन ब हूत होता है, नो और अब, कोई सथारन बात नहीं है, अब देख लिजिए, आप कहेंगे कि इतना बकर-बकर कर रहे बाई, गरीबाद भी है, जब मेरे अकाउंट में केवल 1,23,000 रुपया था ना, तो 1,00,000 रुपय हम PM के एरफंड में दिये थे, काहे जनते हैं, कि कोरोन से लराई लरियेगा, तो देश हित में ही पैसा जाएगा, इस पैसा से जब वैक्सिन बन के आएगा, या हमारे साइन्टीस्ट लोग जब इस पर रिसर्च करेंगे वैक्सिन पर, तो खर्च परेगा, खर्च लगेगा, तो आदमी किसी के पास जो अउकाद था, एक रुप याद रखिएगा, यह यूवा बिरोजगार रहेगा, तो आपके विरुद्ध खारा होगा, भाईया तक था पलट जाएगा, इस बात पक्का सुन लीजिए, काहें कि आज हम दिल से बात करें, दिल से बात किये थे, तब न मदद किये थे, अब देख लीजिए, तीस करते हैं, लेकिन याद रखिएगा, उस नेता को भी पड़ेगा, जुन बोट मांगने आएगा हमारे हाँ, याद रखिएगा, यह पूरे देश, पूरा देश में अभवाल होने वाला है, अगर सही टाइम से एक्जाम नहीं लीजेगा, युवाओं को रोजगार नहीं मिल लीजेगा, परधान मंतिरी राहत को उसमें एक लाख रुपे का योगदान दिया, मैथ मस्ति लिखेगा, ये लाइन लिखेगा, मैथ मस्ति लिखेगा, जरूरा जाएगा, आपको पता चल्यागा, हमारा घर भी करकटका है, और फिर भी एकाउंट में एक लाख तईस अज पाप लगेगा, न तो तनी ध्यान दीजी यहाँ पर, ये देखिए, कहते है कथी, कि अस्थानिये खिलाओने बनाकर आत्म निर्भर भारत बनाईए, खिलाओना तो हम बनल है, जैसे मन होता है, आप खेल रहे हैं, जो आप का रहा हैं, लोग वही कर रहा है, अब हम कुन ख पुलिस के बहाली निकाल देंगे, भारी संख्या में, एकजामे को करवा लेंगे, रिजल्ट नहीं देंगे, अब एकजाम देके लड़ी का फसल है, कि अगर नितिस जी नहीं आते है, तो फिर आगे रिजल्ट नहीं आगा, कोई नो कोई बावाल, चुकि बिहार में कोई अब देख रहे हैं बिहार SAC का एक्जाम कितना साल में हुआ है आदमी बुरहा गया जवानी में दिया था एक्जाम और रिजल्ट आते ते बुरहा जाएगा अब चुकि बिहार में एक्जाम ऐसी होता है तो ये क्या होगा कि रिजल्ट होगा चुनाओ के बाद मजबूरन फ जो ये था इसमें इन्होंने कहा कि नलजल का रख रखाव करने के लिए बाडो को दुद्दू हजार रुपईया मिलगा ए प्रभू इस दुद्दू हजार कहला दे रहे हैं नलजल के दसा दिखा दे 33,000 करोर रुपय आपने बिहार में नलजल पर खर्चा कर दिया आज आ जहां से हम हैं वहां की स्थिति आपको दिखा दे थे कि नलजल का स्थिति क्या है बेरोजगारी तो भईया आपने ऐसी पहुचा दिया है यहां पर कि लोग अब कुछ करने लाइक नहीं है आप अगर आत्म निरभरे बनाना था खिलावना बनाना ही था इक वहला पर हवार है शुरूए से खिलावने बन बाते काहला ही पाच-पाच-पाच रुपईया लेके फ़रं मरवाली है आप दूस साल में नौ और आप ब्याज कमा लिए परभू छमा कीजिए परभू इस पर कोई उपाय कीजिए वरना आपकी तक्था पलड़ जाएगी और सारे बिद्या जो सरकार चाहती है हमारे सारे भाई बंधू जितने भी वाई फाई अस्टडी एक इजामपूर है अभिनव सर्मा है राकेस यादव सर है जितने भी लोग है जो भी वीडियो बना रहा है बहुत अच्छा कर रहे है सभी को हाथ जोड़कर तय दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूंगा क्योंकि ये विद्यार्थी जो बिरोजगार है उसी के वज़ा से हमारा रोजगार है यही बात सचाई है और इसलिए हम इनके लिए लड़ेंगे चाहे जो हो जाए धरना परदर्शन होगा पूरे देश में धरना परदर्शन होगा और जहां ये अरहाई करोर और आई करोड विद्यार्थी सरक पर उतर गया तो सुन लिजिए ये बिहार से लेकर दिल्ली तक हिलेगा ये बात निश्चित है एक साथ हम है सब के साथ है सारे छात्रा अंदोरला करने के लिए तैयार रहिए एससी टाइम से एक्जाम नहीं लेती है एक तो आप वेकेंसी ह निकालते हैं तो जो निकालते हो उकरत कम से कम एक्जाम ले लिजिए सही से रिजल्ट ले लिजिए सही से रिजल्ट दीजिए और एक्जाम सही से ले लिजिए टाइम से ले लिजिए एक से डूल बना दीजिए जैसे मैट्रिक का एक्जाम होता है टुएट का एक्जाम हो इस महीने में रिजल्ट होगा उसी तरह SSC का भी एक्जाम होना चाहिए रेलवे का भी एक्जाम होना चाहिए आपको जितने सीट पर लेना है लेकिन इसका एक टाइम फिक्स होना चाहिए कि इतने इस महीने में एक्जाम होगा इस महीने में रिजल्ट आएगा इस महीने तक ज्वाइनिंग होगा ताकि अंधेरे में लोग न जीए हे प्रभू ये पाप लगेगा अगर इस युवाओं के साथ गरीब के बच्चा न जेनरल कंपर्टीशन के त्यारी करता है आर्मी के त्यारी करता है गरीब के बच्चा जाता है कम से कम एकरा साथ है इतना आमने आयना कीजिए इपाप का घरा भर चुका है मैंने अपने सर पर जुता मारा है अगर बोट मांगने मेरे एडिया में यह यह हम जुता मारेंगे आप लोग को इबात पक्का कह देते हैं आई वीडियो सेयर होना चाहिए आप सब को इस बात के लिए मैं कहना चाहूंगा कि आपसे हर करिए इस बीडियो को पहुचाए जहां तक हो सके इसको पहुचना चाहिए और हर ब्रीस आपसे हाथ जोर बिनती है कि हला बोल यह नारो लगाईी और सब लोग पहुचाएज जहां बीडियो बनाईे